दोस्तों, एक समय जहां इंडिया में कभी कोई गेम बनाने या प्रमोट करने में इंटरेस्टेड नहीं था, वहीं आज बहुत सारी ऐसी कंपनीज स्टैब्लिश हो चुकी है जो यहाँ हाई क्वालिटी गेम्स बना रही हैं और वो भी इंटरेस्टिंग कंसेप्ट्स के साथ। आज मैं उन्हीं में से एक इंटरेस्टिंग कंसेप्ट पर बन रहे गेम इंडस के बारे में बताने वाला हूँ, जो सुपर गेमिंग नाम की कंपनी बना रही है और इसके कंसेप्ट को सुनकर शायद आपको भी काफी जोश आ जाए इसको खेलने में। सो वीडियो को अंत तक देखना, लाइक बटन दबा दो and games gossip India channel को भी सब्सक्राइब कर दो ऐसे गेमिंग से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए। गेम पूरी तरह बेस्ड है इंडो फ्यूचरिज्म थीम पर, जैसे हम नाम से समझ सकते हैं। इस गेम में हमें इंडिया का ग्लोरियस कल्चर फ्यूचर के ईयर ट्वेंटी फाइव हंड्रेड से कंबाइन होकर मिलेगा। टाइटल एक what if scenario को इमेजिन कर रहा है कि अगर इंडस वैली सिविलाइजेशन को हम लोग फ्यूचर में ले जाएं, इसका मतलब ये हुआ कि वही इंडस वैली सिविलाइजेशन जिसके बारे में हमने अपनी हिस्ट्री बुक्स में पढ़ा है स्कूल में, जो कि one of the oldest civilization मानी जाती है, अगर उसे ट्वेंटी फाइव हंड्रेड ईयर में ले जाए यानी कि फ्यूचर में, तो वो कैसी दिखेगी। इनफैक्ट डेवलपर्स ने खुद कहा है कि उनका ऑब्जेक्टिव इमेजिन करना है कि अगर हजारों साल पहले ये सिविलाइजेशन खत्म नहीं होती तो उसका फ्यूचर कैसा होता। और वैसे भी हर कोई इसे बस अपनी तरह से इमेजिन कर सकता है, क्योंकि फ्यूचर तो कैसा होगा वो किसी को नहीं पता, बस प्रेडिक्शन ही कर सकते हैं। लेकिन हाँ, इसमें ओरिजिनल इंडस वैली सिविलाइजेशन वाली साइट्स होंगी एंड लोकेशन भी देखने को मिलेंगी। और ये सब सेट है एक अनएक्सप्लोर्ड प्लेनेट पर जिसका नाम दिया गया है इंडस। बेसिकली फॉरेन कंट्रीज में भी बहुत सारे ऐसे गेम्स बनाए जाते हैं जो कि फ्यूचर में सेट होते हैं और उनमें यूजुअली डिस्टोपियन टाइप का सिनेरियो दिखाया जाता है कि दुनिया खत्म हो चुकी है या फिर गवर्नमेंट बहुत ज्यादा करप्ट हो चुकी है या फिर जो कुछ बुरे लोग हैं वो सब पे राज कर रहे हैं, एंड ऐसा सिनेरियो दिखाया जाता है जो कि काफी ज्यादा नेगेटिव होता है। बट indus game के डेवलपर्स ने सोचा कि हम इतना नेगेटिव क्यों जाएं, क्यों ना हम एक पॉजिटिव सिनेरियो इमेजिन करें जिसमें इंडस वैली सिविलाइजेशन है जो कि बहुत ही ज्यादा बड़ी बन चुकी है, बहुत एडवांस हो चुकी है एंड वहां पर काफी अच्छा सिनेरियो एंड पॉजिटिव एनवायरनमेंट है। तो इसलिए गेम की setting बाकी सारे गेम से काफी ज्यादा यूनिक सोची गई है। गेम के टाइटल और डेवलपर इंटरव्यूज के थ्रू ही ये रिवील कर दिया गया था कि फोकस बैटल रॉयल मोड ही है। उसके साथ ही फर्स्ट पर्सन मोड इसमें कंफर्म्ड आने वाला है, बट थर्ड पर्सन मोड भी आ रहा है क्योंकि उस पर भी काम चल रहा है। वेपन डिजाइन को भी फ्यूचरिस्टिक रखा जाएगा और इसमें assault rifles, pistol, snipers and और भी ऐसी लाइट से लेकर हैवी वेपन्स फीचर किए जाएंगे। कुछ कंसेप्ट शोकेस भी किए गए हैं जिसमें छोटी गेम प्ले क्लिप्स दिख रही हैं। बात करें इन्वायरमेंट की तो इन जनरल सिर्फ इंडियन कल्चर से ही नहीं बल्कि एनिमे और लॉर्ड ऑफ the ring जैसे फ्रेंचाइजी से भी काफी इंस्पिरेशन ली गई है। मैप को नाम दिया गया है वीरलोक, जो एक आइलैंड होगा इंडस प्लेनेट पर। मैप के कुछ लोकेशंस को भी डेवलपर्स ने वीडियो के थ्रू शोकेस किया है। इसमें एक है आर्चेस ऑफ वीरलोक, जो इंडियन आर्किटेक्चर से भरा हुआ आर्चवे है, जो शायद वीरलोक का एंट्री गेट हो सकता है। मैसिव स्ट्रक्चर के अराउंड एनवायरनमेंट भी काफी अच्छा है जिसमें फॉग और क्लिफ्स देख सकते हैं और इसके वॉल से बहते हुए वाटरफॉल्स भी काफी ज्यादा सुंदर लग रहे हैं। दूसरा है जटायु सेंट्रल, जिसका नाम रामायणा एपिक के डेमी गॉड जटायु से लिया गया है। यहाँ बड़े स्ट्रक्चर्स हैं और एक लाइट रे रिलीज करता हुआ मॉन्यूमेंट भी है, जो शायद दूसरे प्लेयर्स को इंडिकेट करता है कि यही है वो सेंटर सिटी का। इसके बाद आता है रुइंस का लेटेस्ट रिवील, जहां सिर्फ डिस्ट्रॉयड बिल्डिंग्स और मिस्टीरियस स्ट्रक्चर्स के टुकड़े दिखने वाले हैं। डिस्क्रिप्शन की माने तो ये मिस्टीरियस जगह की सच्चाई किसी को नहीं पता, तो क्या प्लेयर्स इसे डिकोड कर पाएंगे? उसके अलावा डेव्स ने ये भी शेयर किया कि वीरलोक की ट्रेन कैसी दिखेगी, जो कि सही में काफी यूनिक एंड इंडियन फील दे रही है।
हमें मिथ वॉकर नाम से बुलाया जाएगा गेम में, जो कोवेन नाम की ऑर्गेनाइजेशन के लिए काम करता है, और बेस कैरेक्टर के डिजाइन को भी फ्यूचरिस्टिक रखा गया है टू मैच the theme. लेकिन इसके साथ काफी और भी कैरेक्टर्स आने वाले हैं। अभी सबसे लेटेस्ट रिवील मोरनी के कैरेक्टर का किया गया है। कैरेक्टर्स के साथ प्लेयर्स कस्टमाइज भी कर सकते हैं, जिसमें बहुत से एक्सेसरीज अवेलेबल होंगे। एनिमेशन की बात करें तो इस गेम में मोशन कैप्चर का यूज किया गया है, जिसके थ्रू मार्शल आर्ट्स और भरतनाट्यम के मूव्स भी ऐड किए गए हैं। सो मोशन कैप्चरिंग के थ्रू हम काफी अच्छे एनिमेशन एक्सपेक्ट कर सकते हैं गेम में। Gameplay फुटेज एंड कुछ शॉर्ट क्लिप्स के थ्रू हम बहुत से शूटिंग मैकेनिक्स और एनिमेशन भी देख सकते हैं, both with character and guns. अब ये तो हर कोई सोचता है कि वो हैवी फीचर से भरे हुए गेम को अफोर्ड कर भी पाएगा या फिर नहीं, तो चिंता की बात नहीं है क्योंकि ये गेम फ्री टू प्ले होने वाला है, जो उन्होंने अपने डेवलपर ब्लॉग पे क्लियरली मेंशन किया हुआ है। साथ ही साथ इसमें इन ऐप परचेजेस भी होने वाली है। इसका मतलब यही है कि गेम में सीजन पास जैसा सिस्टम आ सकता है डेवलपर्स को रेवेन्यू जनरेट करने के लिए। कंफर्म release date अभी बताई नहीं गई है, बट शायद अर्ली एक्सेस प्लेयर्स के लिए काफी जल्दी आ जाएगा। प्लेटफॉर्म्स की बात करें तो इस गेम को एंड्रॉइड, आईओएस, पीसी और इवन कंसोल्स पर भी रिलीज किया जाएगा। मिनिमम रिक्वायरमेंट्स के बारे में उनका कहना है कि गेम अंडर डेवलपमेंट है, सो फाइनल स्पेक्स अभी नहीं बता सकते, लेकिन गेम के graphics को देखकर ऐसा लग रहा है कि शायद फोन में मिनिमम तीन जी बी की रैम तो चाहिए ही होगी। आजकल पॉपुलैरिटी और ऑडियंस को देखते हुए अब वीडियो गेम्स हमारे सिस्टम से बाहर निकलकर बड़े पर्दे पर भी आने शुरू हो चुके हैं। काफी बिग बजट मूवीज और वेब सीरीज बनाई जा रही हैं किसी वीडियो गेम फ्रेंचाइज के यूनिवर्स पर बेस्ड, जैसे नेटफ्लिक्स पर अवेलेबल लीग ऑफ लेजेंड्स पर बेस्ड आर्केन, जो कि बहुत ही सक्सेसफुल रही है। अब सुपर गेमिंग में सोर्सेज से पता लग रहा है कि Indus के भी डेवलपर्स लायंस गेट जैसे स्ट्रीमिंग एंड एंटरटेनमेंट कंपनीज के साथ कॉन्वर्सेशन में है, ताकि Indus यूनिवर्स की पॉसिबिलिटीज और रीच को फर्दर एक्सप्लोर किया जा सके। डेवलपर्स काफी सीरियस है इंडो फ्यूचरिज्म को परफेक्टली एग्जीक्यूट करने के लिए एंड उसके अराउंड एक यूनिवर्स बना रहे हैं जिसमें वो वीडियो गेम के अलावा दूसरे एंटरटेनमेंट सर्विसेज देने की भी तैयारी कर रहे हैं और इसीलिए इनकी ओ टी टी सर्विसेज से बात चल रही है। पास्ट के एक्सपीरियंसेस को देखते हुए ये जानना अब इंपॉर्टेंट है कि बड़े बड़े फीचर्स प्रॉमिस करने वाले किसी गेम को आखिर कौन डेवलप कर रहा है, क्या डेवलपर ने पहले कोई बड़ा गेम बनाया भी है, और ऐसे कुछ सवाल हैं जो कि शायद आपके मन में आते होंगे। तो सुपर गेमिंग के गेम्स एक्चुअली में काफी पॉपुलर है। कंपनी ने इससे पहले मास्कगन नाम का पी वी पी गेम बनाया है जिसके graphics और gameplay काफी अच्छे हैं और इनफैक्ट इस गेम में भी इंडियन कल्चर पर बेस्ड एसेट्स हैं जैसे कि स्किन्स और कैरेक्टर्स। उस गेम की क्वालिटी को देखते हुए अंदाजा लगाया जा सकता है कि हाँ, इस कंपनी में कैपेसिटी है Indus जैसे कंसेप्ट को एग्जीक्यूट करने की। अब काफी लोग इन क्लिप्स को एपेक्स लेजेंड्स से कंपेयर कर रहे हैं एंड इसी बात को क्लैरिफाई करने के लिए गेम के डायरेक्टर ज्वलंत गंगवार ने ऑफिशियल स्टेटमेंट दी है। उनका कहना है कि रिस्पॉन एंटरटेनमेंट उनकी पूरी टीम के लिए एक बिग सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन है, लेकिन उनका मकसद इसे एपेक्स जैसा बनाना नहीं है। हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि गेम अभी भी डेवलपमेंट में है और वो तरह तरह के आर्ट स्टाइल्स यूज कर रहे हैं देखने के लिए कि कौन सा बेस्ट रहेगा for Indo futurism. Final product काफी अलग लगेगा जिसमें काफी चेंजेस होंगे और वो होप करते हैं कि वो इंडिया का बेस्ट बैटल रॉयल गेम बना पाए। और उनके पुराने गेम्स को भी अगर देखें लाइक सिली रॉयल और मास्क गन, तो वो अमंग अस और काउंटर स्ट्राइक जैसे थोड़े थोड़े लगते थे स्टार्टिंग में, बट लॉन्च के बाद उनकी एक अलग आइडेंटिटी बन गई gameplay की वजह से, और ऐसा ही Indus के साथ वो करना चाहते हैं। तो हाँ, आज के लिए बस इतना ही। ये सारी चीजें थी जो अपकमिंग गेम Indus में प्रॉमिस किया गया है। फाइनल क्वालिटी को देखने के लिए थोड़ा और इंतजार करना होगा, जिसके बाद ही हम कह सकते हैं कि ये गेम अपने स्टैंडर्ड्स पर खड़ा उतरता है या फिर नहीं। वैसे आप क्या क्या चीजें देखना चाहते हो Indus में, ये जरूर कमेंट करके बताना। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना, दोस्तों में भी शेयर करना और चैनल भी सब्सक्राइब करना ऐसी गेमिंग से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए।